नमस्कार बच्चों और दोस्तों, आज आपको हमारे साथ पाकर हमें बहुत खुशी हो रही है और आपकी यात्रा हमारे लिए बहुत मायने रखती है। इससे हमें खुशी होती है कि इन कहानियों को बनाना प्रेम का श्रम है। तो सदस्यता लें, बटन दबाएं और हमारे वीडियो को एक बड़ा लाइक देकर हमारा समर्थन करें। आइए अब अपनी कहानी यात्रा शुरू करें। हमारी एनिमल वर्ल्ड प्लेलिस्ट से हम एक प्यारे पेंगुइन के बारे में एक दिलचस्प कहानी बताने जा रहे हैं। बेनी द प्लेफुल पेंगुइन। पेनी नाम का एक चंचल पेंगुइन अंटार्कटिका की जमी हुई सतह पर रहता था, जहां जहां तक नजर जाती थी बर्फ फैली हुई थी। बेनी अपनी कॉलोनी के अन्य पेंगुइनों की तरह नहीं है। वह उत्साही, साहसी थी और उसका दिल ठंडे अंटार्कटिका जैसा गर्म था। बेनी की कहानी एक ठंडी सुबह से शुरू होती है, जब अंटार्कटिक सूरज की पहली किरणें बर्फ पर हल्की गुलाबी रोशनी डालती हैं। उसने अपना आरामदायक घोंसला छोड़ दिया। उसके रोएंदार काले और सफेद पंख बर्फ से चमक रहे थे। बेनी ने एक नए दिन की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए एक खुशी भरी आवाज निकाली। उसके साथ ही पेंगुइन गले मिलने के लिए एक साथ इकट्ठे हो गए, आश्चर्य से उसकी ओर देखने लगे। बेनी, तुम इतनी जल्दी कहाँ जा रहे हो? उसके दोस्त पीठ से पूछा। पेनी मुस्कुराई, उसकी चोंच उत्साह से हिल रही थी। मुझे लग रहा है कि आज एक अद्भुत दिन होने वाला है, पीट। मैं अन्वेषण करने जा रहा हूं और एक महान साहसिक कार्य करूंगा। इसके साथ पेनी बर्फीले परिदृश्य में उड़ गई। उसके जाल वाले पैर बर्फ पर छोटे छोटे निशान छोड़ रहे थे। अपने पहले साहसिक कार्य, एक ऊंचे बर्फीले पहाड़ का सामना करने से पहले उसे बहुत दूर जाने की जरूरत नहीं है। बिना किसी हिचकिचाहट के पेनी पहाड़ी से नीचे फिसल गई और जाते समय खुशी से चिल्लाने लगी। पेंगुइन उत्कृष्ट तैराक हैं और बेनी कोई अपवाद नहीं है। वह जमे हुए समुद्र तक पहुंची और ठंडे पानी में शान से चली गई। बर्फीली गहराइयों में उसके लिए कोई डर नहीं था। पेनी को साफ पानी में तैरना और सर्फिंग करना पसंद था। उसका चिकना शरीर लहरों के बीच से गुजरता था। जैसे ही पेनी गहराई में तैरी, उसने पानी में मछलियों का एक झुंड तैरता देखा। उसकी आंखें उत्साह से चमक उठीं और उसके फलिपर जैसे पंखों की तेज गति के साथ पेंगुइन के सक्रिय शिकारी पेनी ने जल्द ही एक मछली पकड़ ली। उसके चांदी के तराजू उसकी इकाइयों पर चमक रहे थे। अपने सफल शिकार के बाद बेनी प्रकट होता है और उसे एक मनमोहक दृश्य प्राप्त होता है। ऊंचे ऊंचे ग्लेशियर और सुंदर परिदृश्य उसके सामने फैले हुए थे। वह अंटार्कटिका की सुंदरता से गहरा जुड़ाव महसूस करती है और अपने घर के लिए आभारी महसूस करती है।
लेकिन बेनी की साहसिक भावना संतुष्ट नहीं थी। वह जानती है कि खोजने के लिए और भी बहुत कुछ है, खोजने के लिए और भी आश्चर्य हैं। पानी में एक चंचल चक्कर के साथ वह अपने अगले साहसिक कार्य की तलाश में निकल पड़ती है। जैसे ही वह बर्फीले समुद्र में गहराई तक तैरती है, पेनी की तेज आंखें समुद्री शेरों के एक चंचल समूह को देखती हैं। उन्होंने बर्फ पर स्केटिंग की, पानी में छींटे मारे और खुशी से भौंकने लगे। बेनी मस्ती में शामिल होने से खुद को नहीं रोक सका। वह समुद्री शेरों के पास दिखाई दी, जिन्होंने हर्षित भौंकने और चंचल हरकतों से उसका स्वागत किया। बेनी घंटों तक अपने नए स्टैंप दोस्तों के साथ खेलता रहा। उन्होंने एक साथ स्केटिंग की, पानी में दौड़े और मछली पकड़ो का एक दोस्ताना खेल भी खेला। जब पेनी सीलों के साथ छेड़खानी कर रही थी तो उसकी हंसी जमे हुए परिदृश्य में गूंज रही थी। जैसे जैसे दिन ढलने लगा, पेनी को पता चला कि अब उसकी कॉलोनी में लौटने का समय हो गया है। उसने मौज मस्ती के एक और दिन के लिए वापस आने का वादा करते हुए सील्स से विदाई ली। अपने फ्लिपर्स को आखिरी बार पलटने के साथ वह अपने पेंगुइन परिवार में लौट आई। जब वह आती है तो उसके साथ ही पेंगुइन उसके साहसिक कार्य के बारे में सुनने के लिए उत्सुक हो जाते हैं। बेनी उन्हें अपने बर्फीले पलायन की कहानियों के साथ पुनर्जीवित करता है। पहाड़ से नीचे की ओर आनंदमय स्लाइड, मछली के साथ सुंदर पानी के नीचे नृत्य और समुद्री शेरों के साथ चंचल हरकतें। बेनी की कहानियां उसके साथी पेंगुइनों को विस्मय और आश्चर्य से भर देती थीं। उसने अंटार्कटिका के जादू का ऐसा अनुभव किया जिसकी बहुत कम लोग कल्पना कर सकते थे। लेकिन बेनी के लिए रोमांच ही एकमात्र चीज नहीं है। यह उसकी साहसिक भावना और अपनी बर्फीली दुनिया के हर कोने में खुशी और उत्साह खोजने की उसकी क्षमता है। जैसे ही अंटार्कटिक आकाश में तारे टिमटिमाते हैं, पेनी अपने साथी पेंगुइन के साथ बसती है। उसका दिल उसके चंचल कारनामों की यादों से गर्म हो जाता है। वह जानती थी कि जिस जमे हुए स्वर्ग को वे अपना घर कहते हैं, वहां खोजने के लिए हमेशा और भी बहुत कुछ होगा, खोजने के लिए और भी अधिक आश्चर्य होंगे। और इसलिए दक्षिणी लाइट्स की निगरानी में बेनी और उसके पेंगुइन दोस्त खुद को जमे हुए सपनों की जादुई दुनिया में पाते हैं, जिसे वे घर कहते हैं।